आप लोग का sd tech में स्वागत है। आज मैं आप लोग के लिए लेकर आ चुका हूँ साइंस का most guaranteed question, most important question. आप लोग को अगर इसको अच्छी तरीके से कर लेते हो तो आप लोग को यहाँ पर अगर 40 नंबर science 1 हो रहा है तो आप लोग का 40 में से 40 भी इजीली पूरा आउट ऑफ भी ला सकते हो। जितना मैं क्वेश्चन बताऊंगा, जितना जो भी चीज़ बताऊंगा, अगर उस चीज़ को करके जा रहे हो ईजिली आप लोग यहाँ से 40 में से 40 आप लोग को first semester exam में ला सकते हो। अगर इसी तरीके से science 2 का भी चाहिए तो फटाफट आप लोग को कमेंट कर देना रहेगा। सबसे पहले यहाँ पर चलता हूँ पहले लेसन में और बताता हूँ आप लोग को क्या क्या करना चाहिए। एक भी पॉइंट मिस मत करना, नहीं तो बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो सकता है आप लोग को एग्जाम में। फिर आओगे बोलोगे कि ये चीज़ नहीं आया था तो आप लोग को ही प्रॉब्लम होगा, ना कि मेरे को। अब यहाँ पे सबसे पहले आप लोग देखोगे यहाँ पर आप लोग को आने वाला है सीधा 5 लेसन या 6 लेसन। तो मैं यहाँ पर पूरा 6 लेसन का मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और एक और चीज़ बता दूँ, ये अगर जितना मैं बता रहा हूँ अगर वो कर ले रहे हो तो आप लोग का board exam में भी इसके अलावा कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं रहेगा। आप लोगों को 21 आएगा, उसमें से ऑब्जेक्टिव कर लोगे तो काम खत्म हो जाएगा। जितना मैं आज क्वेश्चन आप लोग को बता रहा हूँ फुल गारंटी है कि आप लोग को यहाँ first semester exam में 40 आउट ऑफ 40 ईजिली ला दोगे, अगर जितना मैं बता रहा हूँ उतना करके गए तब। सबसे पहले आप लोग को आना है पहले वाले चैप्टर में। पहले वाले चैप्टर में क्या करना उसको ध्यान से देखना, एक भी पॉइंट मिस मत करना। सबसे पहले यहाँ पर एक फोर्स है, फोर्स किसके लिए नेसेसरी होता है याद रखना, यहाँ पर स्पीड और डायरेक्शन चेंज करने के लिए। बस इतना यहाँ से ये वाले पेज से अगर सोच रहे हो सिर्फ एक्सरसाइज करके मैं science 1 science 2 में अच्छा खासा स्कोरिंग कर लूँ तो वो पॉसिबल कभी भी नहीं है, आप लोग को बहुत ज़्यादा नंबर यहाँ पर छूट सकता है, इसके लिए ध्यान से सुनते रहना। अब यहाँ से एक प्रिंसिपिया है बुक का, बुक का है याद रखना, ये साइंटिस्ट सर आइजैक न्यूटन ने दिया था और उसने 3 इक्वेशन लिखे थे, उस बुक का नाम था प्रिंसिपिया। बस प्रिंसिपिया याद रखना। और उसके बाद आप लोग को यहाँ सर्कुलर मोशन और सेंट्रीपिटल फोर्स का दोनों को क्या करने के लिए आ सकता है, डिफाइन करने के लिए आप लोगों को एग्जाम में पूछा जाएगा। उसके बाद और नीचे आना है तो यहाँ से केपलर्स का लॉ, मैं जो जो बता रहा हूँ उसको अच्छी तरह टिक मार करके अच्छी तरीके से लर्न कर लेना। ये भी तीनों लॉ दिया गया यहाँ पर विथ डायग्राम के साथ में। पहला ब्लैक लाइन, ये भी ये सेकंड लॉ हो गया, ये तीसरे पे डायग्राम बना दो। और यहाँ पर आप लोग को ये वाला, बट ये वाला यहाँ से ए नहीं लिखना, ये लाइन को यहाँ से लिखना यहाँ तक, और उसको ए वाला लाइन को कवर कर लेना। एंड उसके बाद आप लोगों को Newton's universal law of the gravitation, तो यहाँ से इसको याद करना। ये भी चीज़ बता रहा हूँ कितना याद करना है, याद रखना। अब ये चीज़ होगा Newton's universal law of the gravitation. And उसके बाद यहाँ पर आना है, कहाँ पर, यहाँ पर देखो ए लाइन को आप लोग को कवर करना चाहिए इतना, और एक लाइन को इसको, जितना मैं बोल रहा हूँ उतना करके जाना। इसके अलावा आप लोग को एग्जाम में नहीं देखने के लिए मिलेगा। ये वाला बॉक्सेस को अच्छी तरीके से आप लोग को पढ़ लेना।
उसके बाद आप लोग का यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन आएगा, तो मैं वो चीज़ बता देता हूँ कहाँ से करना है। ए वाला न्यूमेरिकल्स ए वाला बस करके रखना है यहाँ से, और उसके बाद आप लोग को और नीचे आना है, यहाँ से एक भी न्यूमेरिकल्स नहीं करना है। यहाँ से देखो एक यहाँ पर है value of the G on the surface of the earth, तो इतना आप लोग को value of the G on the surface of the earth को अच्छी तरीके से निकालना रहेगा। Variation of the value G आप लोग को याद करना है कि जी कहाँ पर डेप्थ में कितना होगा, सरफेस पे कितना होगा, हाइट पे। तो मैं एक ही चीज़ बोलूँगा कि अगर यहाँ पर एक मैं सर्कल ड्रॉ करता हूँ और यहाँ सर्कल में एक यहाँ बीचों बीच क्या करता हूँ, सेंटर बनाता हूँ जिसको डायमीटर बोला जाता है। एंड अगर मैं ऊपर जा रहा हूँ तो भी मेरा रेडियस क्या हो रहा है, बढ़ रहा है। अगर रेडियस प्लस में होगा जी का मान हमेशा माइनस में होगा, या तो डेप्थ में जाए तो भी रेडियस अगर बढ़ेगा तो जी का वैल्यू क्या होगा, हमेशा घटेगा। याद रखना ये तीनों को याद करके थोड़ा थोड़ा रख लेना। चेंज द डेप्थ, अगर डेप्थ में जा रहा है तो क्या होगा। एंड उसके बाद मास और वेट का, मास और वेट का डिफरेंट बिटवीन याद रखना, डिफरेंट बिटवीन बोल दिया तो बोल दिया हूँ, डिफरेंट बिटवीन अच्छे तरीके से लर्न कर लेना। एंड उसके बाद और आगे आ जाओगे, फ्री फॉल का बस डिफिनेशन याद करना। क्या करना है, फ्री फॉल का डिफिनेशन याद करना है। यहाँ पर है देखो इतना ही फ्री फॉल का डिफिनेशन है। और उसके बाद और आगे आ जाओगे तो ये वाला दोनों क्वेश्चन आप लोग को अच्छी तरीके से करना। हो सकता है इस एग्जाम में आप लोगों को देखने के लिए मिल जाए दोनों। मैं पहले बता रहा हूँ आप लोग का board exam का भी पूरा प्रिपरेशन मैं करवा दे रहा हूँ, जितना मैं क्वेश्चन बता रहा हूँ उतना करके जाना। इतना हो जाएगा पोटेंशियल एनर्जी इसका। इसके वेलोसिटी का सिर्फ डिफाइन करने के लिए पूछा जाएगा डिफिनेशन, याद रखना, बस ऐसा पूछा जाएगा। और उसके बाद आप लोग को क्या करना है, यहाँ पर आना। देखो एक्सरसाइज से मैं सब कुछ बता दिया आप लोग को, इसके अलावा कुछ भी नहीं करना। मास और वेट है, free fall, acceleration due to gravity, सब कुछ हो गया। इसके अलावा यहाँ से कुछ भी नहीं करना, ये सब मैं अंदर बता दिया हूँ आप लोग का पूरा पूरा क्लियर है। जो जो बताया देखो यहाँ पर वही पूछा है, मास और वेट का डिफरेंट बिटवीन पूछा है पहले में, दूसरे में free fall, acceleration due to gravity, ये सब मैं आप लोग को बता दिया। एंड यहाँ से एक क्वेश्चन ए वाला कर लो बस, आप लोग को ये पूरा चैप्टर खत्म हो गया। एंड उसके बाद आप लोग को दूसरे वाले लेसन में, दूसरे वाले लेसन में क्या करना है, सबसे पहले यहाँ पर यहाँ डोबराइनर के ट्राइड्स का शॉर्ट नोट याद करना है। शॉर्ट नोट याद करना, मैं पहले बता दे रहा हूँ, बाद में ये मत बोलना कि नहीं बताए थे। ये वाला एक लाइन आप लोग को कवर करना चाहिए, लिथियम सोडियम पोटेशियम। इनका कहना था कि लिथियम और यहाँ पर पोटेशियम को अगर दोनों को ऐड करता हूँ तो यहाँ पर सोडियम जो है इसके नियर बाई आप लोग का आंसर आएगा। तो ये दोनों को ऐड किया, दो से मल्टी डिवाइड किया तो ये ट्वेंटी थ्री पॉइंट आ गया। तो इसलिए ये चीज़ क्या होता है आप लोग को, ये हमारे डोबराइनर के कहना था। एंड उसके बाद आप लोग को न्यूलैंड ऑक्टेव को पढ़ लेना चाहिए आप लोग को। एंड यहाँ मेंडलो मेंडलीव का पीरियोडिक टेबल अच्छी तरीके से आप लोग को लर्न रहना चाहिए। और उसके बाद ए लाइन को कवर करना चाहिए, ए वाले लाइन को, बस इतना कि वर्टिकल कॉलम को क्या बोला जाता है, हॉरिजॉन्टल कॉलम को क्या बोला जाता है, याद रखना। जो जो बोल रहा हूँ उसको समझ के ले लेना, नहीं तो बाद में होगा कि मेरे को समझा नहीं। देखो मेरिट और डीमेरिट्स का सिर्फ तीन, दो दो पॉइंट, कितना देखो दो पॉइंट आप लोग को लर्न कर लेना, दो दो पॉइंट। मेरिट और डीमेरिट्स का डिफरेंट बिटवीन आप लोग को एग्जाम में पूछा जा सकता है। और उसके बाद आप लोग को मैं यहाँ पर मॉडर्न पीरियोडिक लॉ अच्छी तरीके से लर्न करना, और ये फिलिंग द ब्लैंक्स के लिए एक लाइन, मॉडर्न पीरियोडिक लॉ अच्छी तरीके से याद कर लेना। उसके बाद आप लोग को एक structure very very I M P question, जितना मैं बता दे रहा हूँ वो एक्सरसाइज से कुछ नहीं कर रहा ना तो भी चलेगा, मैं पहले से आप लोग को बता के रख रहा हूँ। और यहाँ से ए वाला लाइन को थोड़ा सा कवर कर लेना, ये सब तीनों को आप लोग एक स्ट्रक्चर ही जस्ट ये दिया गया। एंड ये वाला S block, P block, D block and the F block, एक स्ट्रक्चर आप लोग याद करोगे तो ईजिली ये वाला याद हो जाएगा। उसके बाद आप लोग को यहाँ से वैलेंसी का डिफिनेशन याद करना, वैलेंसी का क्या करना है डिफाइन करने के लिए पूछा जा सकता है। एंड उसके बाद आप लोग को atomic size, atomic radius, atomic size, atomic radius दोनों में से कुछ भी आ सकता है आप लोग को एग्जाम में। उसके बाद मेटालिक और नॉन मेटालिक कैरेक्टर्स का ए वाला डायग्राम के रिलेटेड क्वेश्चन पूछा जा सकता है वन वन मार्क के लिए। और उसके बाद आप लोग को और आना है आगे, यहाँ पर देखो क्वेश्चन नंबर पहला करना, ऑब्जेक्टिव सब करना है। और क्वेश्चन नंबर तीसरा very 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 I M P question, जो बोल रहा हूँ उसको करके जाओ, अच्छा खासा स्कोरिंग होगा, होगा तो होगा, समझ के रखना। जो मैं पूरा बता रहा हूँ उसको कर ही लेना। और इसमें से देखो, इसमें से क्वेश्चन नंबर सिक्स से पहला और दूसरा करोगे, और क्वेश्चन नंबर सेवन का मैं बोलूँगा हमेशा कि आप लोग को ये वाला पूरा पूरा इस लेसन से एक साइंटिफिक रीज़न आना कंपलसरी है। और वेरी वेरी आईएमपी में देखो चार क्वेश्चन, ये पहला दूसरा तीसरा चौथा है, बट मैं एक ही चीज़ बोलूँगा, इसमें से चारों क्वेश्चन करके जाओ, चारों question very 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 IMP question है, एक क्वेश्चन आना कंपलसरी है आप लोग को एग्जाम में। उसके बाद question number eight and question number fifth, दोनों को बस नेमिंग क्रिएचर करना है, नाम लिखना है बस, ये भी लेसन हो गया। अब आता है तीसरे लेसन में, इसमें से बस डेफिनेशन आप लोग को याद करना और बाकी कुछ भी नहीं करना, सिर्फ डिफाइन करने के लिए आ सकता है। देखो सबसे पहले मैं एक ही चीज़ बोलूँगा, आ गए यहाँ पर आ जाओ, ये यहाँ पर देखो सबका एक एक एग्जाम्पल लिखना है एंड सिर्फ डेफिनेशन। केमिकल इक्वेशन मैं पहले से कल आप लोग के लिए वीडियो बनाया जस्ट कि विदाउट बुक का, तो बट बहुत सारे बच्चे कमेंट करने लगे सर यहाँ पर हम लोग को आइडिया नहीं मिल पा रहा है किस तरीके से कहाँ से आप बोल दे रहे हो फटाफट, तो मैं इसके लिए आज फिर से टेक्स्ट बुक में आप लोगों को टिक मार्क करके दे रहा हूँ। सोचो आप लोग के लिए इतना कर रहा हूँ तो फटाफट चैनल को मेरे भाई सब्सक्राइब कर लो।
अब यहाँ पर राइटिंग अ केमिकल इक्वेशन किस तरीके से लिखा जाता है थोड़ा सा आप लोगों को समझ के ले लेना, इसमें पाँच छः पॉइंट है, एक बार पढ़ लोगे तो ईजिली आ जाएगा। एंड उसके बाद आप लोग को कहाँ पर आना है, देखो ये यहाँ पर बैलेंस करने वाला इक्वेशन यहाँ पर सबसे वेरी वेरी आईएमपी ये है। आप लोग को टाइप्स ऑफ द केमिकल रिएक्शन जो दिया गया है, कॉम्बिनेशन रिएक्शन एक एग्जांपल देखो ये वाला ब्लैक ब्लैक लाइन है, देखो यहाँ से, एंड इस डिकम्पोजिशन जो दिया गया है इसका देखो यहाँ पर है ब्लैक लाइन, बस देखो यहाँ पर बहुत इजी इजी है, मैं पहले से डिस्प्लेसमेंट ए वाला है एक एग्जांपल देखो यहाँ पर दो एग्जांपल है, एक डबल डिस्प्लेसमेंट यहाँ पर है। और उसके बाद और आगे आ जाओगे एंडोथर्मिक एक्सोथर्मिक का दोनों का डिफरेंट बिटवीन आप लोग को याद रहना चाहिए, दोनों का, दोनों का डिफिनेशन एक एक याद कर लो और उसके बाद यहाँ से उसका क्या कर लो एग्जाम्पल एक एक दे दो, हो गया ख़त्म। बहुत सारे लोग बोलते हैं कहाँ पर है, कुछ समझ में नहीं आ रहा, तो देखो यहाँ पर टिक मार्क मैं दे रहा हूँ, ये पिछले बार दिया यूनिट टेस्ट में दिया आया मैं यहाँ पर और board exam में भी आया था, इसके लिए बोल रहा हूँ इसको अच्छी तरीके से करके जाना। अब इसमें से छः पॉइंट दिया, छः में से कोई भी चार पॉइंट याद कर लो। रेट ऑफ केमिकल रिएक्शन, उसके नीचे यहाँ factor affecting the rate of the chemical reaction का इसमें से कौन कौन सा करना चाहिए आप लोग का कैटलिस्ट का सबसे पहले आप लोग को याद कर लेना है। और उसके बाद आप लोग को कहाँ आना है, ऑक्सीडेशन रिडक्शन का सिंपल तरीका इसमें से क्या करना है, डिफरेंट बिटवीन आप लोग को याद करना ऑक्सीडेशन रिडक्शन का। उसके बाद और आगे आना है यहाँ पर देखो कोरोजन में आप लोग को सिंपल तरीका यहाँ पे दिया गया ये वाला, रस्ट का आप लोग को सिंपल यहाँ दिया रस्ट, और को यहाँ रस्ट का फार्मूला दिया गया है, रस्ट याद करके रखना। और एक यहाँ पर कोरोजन दिया है, देखो एक कोरोजन का सिंपल तरीका आप लोग को क्या करना है, अच्छी तरीके से इसको याद करना है, तो याद करना है। Rancidity, what is the rancidity, आ सकता है एग्जाम में शॉर्ट नोट। और देखो ऑब्जेक्टिव्स करना है, ये वाला पूरा हो गया। और इसमें से, इसमें से कौन कौन सा ये रिकमेंडेड वाला और ए वाला और ये तीन क्वेश्चन इसमें से वेरी वेरी आईएमपी क्वेश्चन है। पहला ए बी डी और क्वेश्चन नंबर पांचवा वेरी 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 पाँच नंबर में क्वेश्चन आ सकता है एग्जाम में। और इसमें से ए वाला क्वेश्चन करके रखना, बहुत इंपॉर्टेंस क्वेश्चन है, एक पहला वाला अच्छी तरीके से करके रखना। और उसके बाद आप लोग को यहाँ से स्टेप वाइज आप लोग को कर सकते हो, बहुत छोटे में है, छोटा छोटा है, आइडेंटिफाई एंडोथर्मिक एक्सोथर्मिक का है ये वाला हो गया, ये भी चैप्टर आप लोग का पूरा क्लियर। और चौथे वाले लेसन में effect of the electric current वाले में से क्या क्या करना है, सबसे पहले आप लोग को यहाँ पर आना है, ए वाला देखो, ये थोड़ा सा यहाँ से नहीं, ये वाला थोड़ा सा पढ़ के रख लेना, इतना पढ़ लेना बहुत इंपॉर्टेंस आप लोग को एग्जाम के लिए होने वाला है, जितना बोल रहा हूँ उतना करके जाना, ये, ये वाला ही इतना पॉइंट को कवर कर लेना।
अगर आप लोग 40 में से 40 लाना चाहते हो तो इस वीडियो को अच्छी तरीके से देख के और science 2 के लिए आप लोग को फटाफट कमेंट करो और जितना हो सकता है। देखो इससे मैं एक टारगेट देता हूँ आप लोग को पचास, ये सिंपल तरीका यहाँ पे 100 लाइक का और 100 कमेंट का, 100 लाइक 100 कमेंट जहाँ पर हुआ ऑन द स्पॉट मैं आप लोगों के science 2 का भी इसी तरीके से वीडियो लेकर आ जाऊँगा, जो 40 आउट ऑफ 40 आप लोग का और board exam का भी आप लोग का प्रिपरेशन हो जाएगा। बस 100 लाइक 100 कमेंट। यहाँ पर यूज ऑफ द कोल कॉइल का आ सकता है एग्जाम में, शॉर्ट नोट और नेमिंग क्रिएचर भी याद रखना। उसके बाद यहाँ से एमसीबी का यूजेस आ सकता है और इसमें से ये चैप्टर से सिर्फ सॉल्व न्यूमेरिकल्स करना है, सॉल्व न्यूमेरिकल्स और दो ऊपर बताया। उसके बाद और नीचे आओगे तो यहाँ पर देखो जो लॉ दिए गए हैं रूल, यहाँ पर राइट हैंड थंब रूल, इसको अच्छी तरीके से करना है। और उसके बाद और आगे आ जाओगे तो जो दिया सोलेनाइड का बस डिफिनेशन याद करना, डिफिनेशन याद कर लो बस सोलेनाइड का। उसके बाद और आगे आ जाओगे तो यहाँ पर देखो फ्लेमिंग का जितना रूल दिया गया सब याद करना है। इलेक्ट्रिक मोटर, इलेक्ट्रिक जनरेटर का एक्सरसाइज से मैं आप लोग को बता देता हूँ। देखो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन नहीं, गैल्वेनोमीटर का यूजेस आएगा। जो बता रहा हूँ उसको अच्छी तरीके से टिक मार्क करो क्योंकि एग्जाम में आने वाले हैं सब। फराडेस लॉ और नीचे दिया गया है फ्लेमिंग का, ये सब एग्जाम में आप लोग को आने वाला है। अब देखो इसी में से ए वाला question, a very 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 I M P आप लोग देखे रहोगे इस बार एग्जाम में, ओरल में भी इसमें पूछे रहेंगे electric motor, electric generator, construction और वर्किंग याद रखना। और इसमें से क्वेश्चन नंबर ए और क्वेश्चन नंबर 4 इधर हो गया, इससे शॉर्ट सर्किट और इसमें से इंडक्शन वाला नहीं करते तो भी चलेगा, बट इतना पहला, दूसरा, चौथा, पांचवा, छठवां और उसके बाद इसमें से कौन सा है ए वाला करके रखो, ये वाला हो गया और इसमें से ये तीन क्वेश्चन इसमें से करके रखो। और टंगस्टन बल्ब वाला सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंस है और बाकी तो यहाँ पर सोलेनाइड का हो गया है ए वाला, ए वाला। इस तरीके से भी चैप्टर पूरा क्लियर हो गया। पांचवें लेसन का मैं मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन फटाफट आप लोग को बता देता हूँ, फटाफट इसको टिक मार्क कर लो। इसमें भी सबसे ज़्यादा डिफिनेशन है। देखो इसके रिलेटेड आप लोगों से क्वेश्चन देखो, latent heat of the fission ये याद करके रखना और यहाँ से डायग्राम को थोड़ा सा अच्छी तरीके से आना चाहिए, आप लोग देख लो। और इसमें से ये वाला देखो सबसे ज़्यादा आप डिफिनेशन आता है, मैं पहले से बोल रहा हूँ डिफाइन करने के लिए सबसे ज़्यादा आता है। अब बड़ा वाला क्वेश्चन ज़्यादा नहीं आता, मैं पहले से बता रहा हूँ। ये वाला थोड़ा सा कर लेना, ये वाला बॉक्सेस, वाटर आइस का मेल्टिंग पॉइंट, बॉइलिंग पॉइंट क्या है, ये सब थोड़ा सा समझ के रख लेना।
और उसके बाद आप लोग को ये वाला कवर करना चाहिए। जो जो बोल रहा हूँ इसके अलावा आपको कुछ भी नहीं करना रहेगा। इस पे देखो एक ट्विंकलिंग स्टार पे एक आप लोग को साइंटिफिक रीज़न आने वाला है जो आप लोग को अच्छी तरीके से याद रहना चाहिए। और उसके बाद आप लोग को डिस्पर्सन ऑफ लाइट का सिर्फ आप लोग को डिफिनेशन याद कर लो बस। उसके बाद to partial and total internal reflection का आप लोग को शॉर्ट नोट, शॉर्ट एक मिनट एक मिनट गलती हो गया, डिफाइन करने के लिए, डिफाइन करने के लिए आप लोग एग्जाम में पूछा जाएगा। और उसके बाद ये दोनों न्यूमेरिकल्स आप लोग को आना चाहिए। और उसके बाद ये फिलिंग द ब्लैंक्स हो गया, ये दोनों क्वेश्चन करो, ये दोनों क्वेश्चन आप लोग को अच्छी तरीके से आना चाहिए। एंड, uh, ये, ये हो गया आंसर दिस यहाँ करेक्ट, और ये सब दिया गया है छोटा छोटा, इस तरीके से आप लोग का पूरा हो गया। और एक ये क्वेश्चन कर लो न्यूमेरिकल्स। और यहाँ पर पूरा पूरा मैं पूरा टोटल दे दिया हूँ, जितना हो सके वीडियो को शेयर कर देना, चैनल पे फर्स्ट आए चैनल को फटाफट सब्सक्राइब कर लेना।